इस वीडियो में हम पढ़ेंगे collective noun के बारे में, collective noun क्या होते हैं और उसके example के बारे में, example क्या क्या है collective noun के, ठीक है, तो collective noun क्या है, it is the name of a collection of person and things, treated and spoken together as a whole, collective noun अगर हम simple भासा में कहें, तो क्या है किसी भी चीज का collection, ठीक है, जिस तरह हम किसी के collection को एक साथ बोल सकते हैं, ज अगर बहुत सारी गाये हैं, अगर एक गाये हैं, तो हम क्या बोलते हैं, काव, लेकिन अगर बहुत सारी काव हैं, बहुत सारी काव हैं, ग्रूप में हैं, ग्रूप ओफ काव, तो उनको हम क्या बोल लेंगे, हर्ड, ह-e-r-d, हर्ड, ठीक है, कोई भी चीज का collection, collection मतलब कि पॉलते हैं तो किसी भी चीज का क्लेक्शन क्या गालता है यह क्या है एक नाम पर्सन का तिंग का जो हमें एक साथ लेते हैं ठीक है colony group of ants अग्र बहुत सारी चीटी हैं ग्रुप में जा रही है तो हम क्या बोलेंगे colony ठीक है उसके बाद है हमारा swarm कि अगर बहुत सारी इंसेक्ट हैं तो अंको क्या बोलते हैं swarm फ्लॉक ग्रुप ऑफ बर्ट ग५ॉप आफ इंसेक्ट।र्वलै । । । । । । । । ौ । । । । ठीक है तो किसी भी चीज का collection हमारा क्या कहलाता है collective noun कहलाता है जैसे मैंने तुम्हें बताया था दुनिया में जितने भी नाम है person का place का thing का noun है उसको क्या बोलते हैं हम noun कहते हैं ठीक है तो इसका third part करा दे मैंने collective noun और इसके जो अच्छे से हम दूसरी वीडियो में करेंगे material noun और दूसराइब स्ट्रेक नाम ठीक है थाइंग थाइप।